मुदी केर फांडेशन के दुवारा जो आपको वगभुक मिली है उसमें पेश नमबर 31 जिसको आज हम हल करना सीखेंगे तो बच्चो आज का हमारा टॉपिक है छोटी संख्या जिसे हम इंगलिस में smallest नमबर भी कहते है तो बच्चो मैंने यहापे कुछ बॉक्स बनाए हुए है उन बॉक्स में मैंने कुछ संख्याई लिखे हुई है आपको क्या करना है इन संख्याओं को पढ़ना है और इन में से जो सबसे छोटी संख्या है वो इन खाली बॉक्स में लिखनी है तो चलिए पहले हम संख्याई पढ़ते हैं पहले हमारी संख्या है 13, 15, 12, 14 तो इन में से हमारी सबसे छोटी संख्या कौन सी है 12 तो हम यहाँ कितना लिखेंगे 12 अब इस लाइन के संख्याओं को हम पढ़ते है 16, 11, 15, 36 तो इन में से हमारी सबसे छोटी संख्या कौन सी है 11 तो हम यहां कितना लिखेंगे 11 चलिए अब इस लाइन की संख्याओं को हम पढ़ते है 48, 38, 27, 32 तो इन में से हमारी छोटी संख्या कौन सी है 27 तो हम यहां कितना लिखेंगे 27 अब इस लाइन की संख्याओं को पढ़ते है 65, 58, 67, 68 तो इन में से हमारी सबसे छोटी संख्या कौ कौन सी है 58 तो हम यहां कितना लिखेंगे 58 चलिए अब इस लाइन के संख्याओं को भी पढ़ते हैं 65 82 91 98 तो इन में से हमारी सबसे छोटी संख्या कौन सी है 65 तो हम यहां कितना लिखेंगे 65 चलिए अब इस लाइन के संख्याओं को भी हम पढ़ते हैं 55 98 81 तो इन में से हमारी सबसे छोटी संख्या कौन सी है पचपन तो हम यहां कितना लिखेंगे पचपन तो बच्चो देखा आपने आज हमने किस तरह छोटी संख्या यानि कि smallest number सीखे उसी तरह आप अपनी बब बुक में इसी तरह इन संख्याओं में से छोटी संख्या डूंट कर लिखेंगा और साथ में ये भी चेक कीजिएगा कि जिस तरह मैंने आपने इन संख्याओं में से छोटी संख्या डूंट कर लिखी है क्या आपने भी उसी तरह अपनी वब बुक में संख्याओं लिखी है या नहीं तो मिलते हम अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बच्चो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और रेगिलर अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाए